नमस्कार दोस्तों, साहित्यिक कहानियों के इस चैनल Kahaniyaan Zindagi Ki पर मैं शैली नारायण आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। और आइए आज सुनते हैं श्री शरतचंद्र जी द्वारा रचित एक संस्मरण, बाल्य स्मृति। नामकरण संस्कार के समय या तो मैं ठीक तौर से तैयार नहीं हो पाया था या फिर बाबा का ज्योतिष शास्त्र में विशेष दखल न था। किसी भी कारण से हो मेरा नाम सुकुमार रखा गया। बहुत दिन न लगे, दो ही चार साल में बाबा समझ गए कि नाम के साथ मेरा कोई मेल नहीं मिलता। अब मैं बारह तेरह वर्ष बाद की बात कहता हूँ। हालांकि मेरे आत्म परिचय की सब बातें कोई अच्छी तरह समझ नहीं सके, फिर भी सुनिए। हम लोग गवई गांव के रहने वाले हैं। बचपन से ही मैं वहीं रहता आया हूँ। पिताजी पछाह में नौकरी करते थे। मेरा वहाँ बहुत कम जाना होता था, नहीं के बराबर। मैं दादी के पास गांव ही में रहा करता। घर में मेरे उधम की कोई हद न थी। एक वाक्य में कहा जाए तो यूँ कहना चाहिए कि मैं एक छोटा सा रावण था। बूढ़े बाबा जब कहते, तू कैसा हो गया है, किसी की बात ही नहीं मानता, अब मैं तेरे बाप को चिट्ठी लिखता हूँ, तो मैं ज़रा हंसकर कहता, बाबा वे दिन अब लद गए, बाप की तो चलाई क्या, अब मैं बाप के बाप से भी नहीं डरता। और कहीं दादी मौजूद रहती तो फिर डरने ही क्यों लगा। बाबा को ही वे कहती, क्यों, कैसा जवाब मिला, और छेड़ोगे उसे? बाबा अगर नाराज़ होकर बाबूजी को चिट्ठी भी लिखते तो उसी वक्त उनकी अफीम की डिबिया दुबका देता। फिर जब तक उनसे चिट्ठी फड़वा कर फेंकवा ना देता तब तक अफीम की डिबिया ना पकड़ाता। इन सब औट पावों के डर से, खासकर नशे की तलब में खलल पड़ जाने से, फिर वे मुझसे कुछ नहीं कहते। मैं भी मौज करता। पर सभी सुखों की आखिर एक सीमा है। मेरे लिए भी वही हुआ। बाबा के चचेरे भाई गोविंद बाबू इलाहाबाद में नौकरी करते और वहीं रहते थे। अब वे पेंशन लेकर गांव में आकर रहने लगे। उनके नाती श्रीमान रजनीकांत भी बीए पास करके उनके साथ आए थे। मैं उन्हें संजले भैया कहता। पहले मुझसे उनका कोई विशेष परिचय नहीं था। वे इस तरह बहुत कमाते थे और उनका मकान भी अलग था। कभी आते भी तो मेरी ओर ज़्यादा ध्यान नहीं देते। कभी सामना हो जाता तो क्यों रे, क्या करता है, क्या पढ़ता है, के सिवा और कुछ नहीं कहते।
अब की बार जो वे आए तो गाँव में जम कर बैठे और मेरी ओर ज़्यादा ध्यान देने लगे। दो चार दिन की बातचीत से ही उन्होंने मुझे ऐसा बस में कर लिया कि उन्हें देखते ही मुझे डर सा हो जाता, मुँह सूख जाता, छाती धड़कने लगती। जैसे मैंने कोई भारी कसूर किया हो और उसकी न जाने कितनी सज़ा मिलेगी। और इसमें तो कोई शक ही न था कि उन दिनों मुझसे अक्सर कसूर हुआ करता। हर वक्त कुछ न कुछ शरारत मुझसे होती ही रहती। दो चार करने के काम और दो चार औट पाँव किए बिना मुझे चैन कहाँ। इतना करने पर भी भैया को मैं चाहता खूब था। भाई भाई को इतना मान सकता है या मुझे पहले मालूम नहीं था। वे भी मुझे खूब प्यार करते थे। उनके निकट भी मैं कितनी ही शरारतें, कितने ही कसूर करता था, किंतु वह कुछ कहते नहीं थे। और कुछ कहते भी तो मैं समझता कि बड़े भैया ठहरे, थोड़ी देर बाद भूल जाएँगे, उन्हें याद थोड़े ही रहता है। अगर वह चाहते तो शायद मुझे सुधार सकते, पर उन्होंने कुछ भी नहीं किया। उनके देश में आ जाने से मैं पहले की तरह स्वाधीन तो न रहा, पर फिर भी जैसा हूँ, मज़े में हूँ। रोज़ बाबा की तम्बाकू चुरा कर पी जाता। बूढ़े बाबा कभी खाट के सिरहाने, कभी तकिए की खोली के भीतर, कभी कहीं कभी कहीं तंबाकू छिपा रखते, पर बंदा ढूंढ ढांढ कर निकाल ही लेता और पी जाता। खाता पीता मस्त रहता, मौज से कटती, कोई झंझट नहीं। पढ़ना लिखना तो एक तरह से छोड़ ही दिया समझो। बाग में जाकर चिड़िया मारता, गिलहरियाँ मारकर भून कर खाता, जंगल में जाकर गड्ढों गड्ढों में खरगोश ढूंढता फिरता। यही मेरा काम था, ना किसी का कोई डर, ना कोई फिक्र। बाबा जी बक्सर में नौकरी करते, वहाँ से ना मुझे वे देखने आते और ना मारने आते। बाबा और दादी का हाल मैं पहले ही कह चुका हूँ, लिहाजा एक वाक्य में यूँ कहना चाहिए, मैं मज़े में था। एक दिन दोपहर को घर आकर दादी के मुँह से सुना कि मुझे संजले भैया के साथ कोलकाता में रहकर पढ़ना लिखना पड़ेगा। आराम से भरपेट खा पीकर हुक्का भरकर मैं बाबा के पास पहुँचा और बोला, बाबा मुझे कोलकाता जाना पड़ेगा। बाबा ने कहा, हाँ। मैंने पहले ही सोच रखा था कि यह सब बाबा की चालाकी है, इसलिए कहा, यदि जाऊंगा तो आज ही जाऊंगा। बाबा ने हंसते हुए कहा, इसके लिए चिंता क्यों करते हो बेटा, रजनी आज ही कोलकाता जाएगा, मकान ठीक हो गया है, सो आज ही तो जाना होगा।
मैं आग बबूला हो उठा। एक तो उस दिन बाबा की छिपाई हुई तंबाकू ढूँढने पर भी नहीं मिली। जो एक चिलम मिली थी, वह मेरी एक फूंक के लिए भी नहीं थी। उस पर यह चालाकी। परंतु मैं ठगा गया था। अपने आप कबूल करके फिर पीछे कैसे हटूं? लिहाजा उसी दिन मुझे कोलकाता के लिए रवाना होना पड़ा। चलते वक्त बाबा के पैर छुए और मैं मन ही मन बोला, भगवान करे कल ही तुम्हारे क्रियाकर्म में घर लौट आऊँ। उसके बाद फिर मुझे कौन कोलकाता भेजता है देख लूँगा। कोलकाता में मैं पहले पहल ही आया। इतना बड़ा शहर मैंने पहले कभी नहीं देखा था। मैंने मन ही मन सोचा, अगर मैं गंगा की छाती पर तैरते हुए इस लकड़ी लोहे के पुल पर ऐसी भीड़ में या वहाँ जहाँ झुंड के झुंड मस्तूल वाले बड़े बड़े जहाज़ खड़े हैं, खो गया तो फिर कभी घर पहुँच सकूँगा, इसकी कोई उम्मीद ही नहीं। कोलकाता मुझे ज़रा भी अच्छा नहीं लगा। इतनी दहशत में भला कोई चीज़ अच्छी लग सकती है? आगे कभी लगेगी इसका भी भरोसा नहीं कर सका। कहाँ गया हमारा वह नदी का किनारा? वे बांसों के भिड़े, पेड़ के झाड़, मित्र, परिवार के बगीचे के कोने का वह अमरूद, कुछ भी तो नहीं है। यहाँ तो सिर्फ़ ऊँचे बड़े बड़े मकान, गाड़ी, घोड़े, आदमियों का भीड़ भड़क्का, लंबी चौड़ी सड़कें ही दिखाई देती हैं। मकान के पीछे ऐसा एक बाग बगीचा भी तो नहीं जहाँ छिपकर एक चिलम तंबाकू पी सकूँ। मुझे रोना आ गया। आँसू पोंछकर मन ही मन कहने लगा, भगवान ने जीवन दिया है तो भोजन भी वे ही देंगे। जिसने दिया है तन को, वही देगा कफन को। कोलकाता आया हूँ, स्कूल में भर्ती किया गया हूँ, अच्छी तरह पढ़ता लिखता हूँ, लिहाजा आजकल मैं अच्छा लड़का हो गया हूँ। गाँव में ज़रूर मेरा नाम खूब उछला था। खैर, उस बात को जाने दो। भैया के आत्मीय मित्रों ने मिलकर एक मेस बना लिया है, जिसमें हम चार आदमी रहते हैं। भैया, मैं, राम बाबू और जगन्नाथ बाबू। राम बाबू और जगन्नाथ बाबू सजले भैया के मित्र हैं। इसके सिवा एक नौकर और एक ब्राह्मण रसोईया भी है। गदाधर रसोईया मुझसे तीन चार वर्ष बड़ा था। ऐसा भला आदमी मैंने पहले कभी नहीं देखा। मोहल्ले के किसी भी लड़के से मेरी बातचीत नहीं हुई और ना किसी से मेल जोल ही हुआ। मगर गदाधर बिल्कुल भिन्न प्रकृति का आदमी होने पर भी मेरा अंतरंग मित्र हो गया। मेरे साथ उसकी खूब घुटती, कितनी गपशप उड़ती, इसका कोई ठिकाना नहीं।
वह मेदिनीपुर ज़िले के एक गाँव का रहने वाला था। वहाँ की बातें और उसका बाल्य इतिहास आदि मुझे बड़ा अच्छा लगता था। उसके गाँव की बातें मैंने इतनी बार सुनी है कि मुझे अगर उसके गाँव में आँखों पर पट्टी बांधकर अकेला छोड़ दिया जाए तो शायद मैं तमाम गाँव में और उसके आसपास मज़े से घूम फिर सकता हूँ। इतवार को मैं उसके साथ किले के मैदान में घूमने जाया करता। शाम को रसोई घर में बैठकर कोट पीस खेला करता। रोटी खाने के बाद चौका उठ जाने पर उसके छोटे हुक्के से दोनों मिलकर तंबाकू पी लिया करते। सभी काम हम दोनों मिलकर एक साथ करते। मोहल्ले पड़ोस में और किसी से मेरी जान पहचान नहीं हुई। मेरा तो संगी साथी, यार दोस्त, गाँव का भोला, मुन्नी, लल्लू, जो कुछ है, सब वही है। उसके मुँह से मैंने कभी छोटे मुँह बड़ी बात नहीं सुनी। झूठ मूठ ही सब उसका निरादर करते, इससे मेरा जी जलने लगता। पर वह अपनी ज़ुबान से कभी किसी को जवाब न देता, जैसे वास्तव में वह दोषी ही हो। सबको खिला पिलाकर सबसे पीछे जब वह रसोई घर के एक कोने में छिपकर छोटी सी पीतल की थाली में खाने बैठता तो मैं हज़ार काम छोड़कर वहाँ पहुँच जाता। बेचारे की तकदीर ही ऐसी थी कि पीछे से उसके लिए कुछ बचता न था। और तो क्या, भात तक कम पड़ जाता। और किसी के खाने के समय मैं कभी उपस्थित नहीं रहा। परंतु ऐसा तो मैंने कभी नहीं देखा कि मुझे खाते वक्त रोटी, दाल, भात, घी, तरकारी कम पड़ी हो। इससे मुझे बड़ा बुरा मालूम होता था। छोटेपन में मैंने दादी के मुँह से सुना है, वे मेरे लिए कहा करती थी, लड़का आधा पेट खा खा कर सूख के कांटा हो गया है, कैसे बचेगा? मगर मैं दादी कथित भर पेट कभी नहीं खा सकता था। सूख जाऊँ चाहे कांटा हो जाऊँ, मुझे आधा पेट खाना ही अच्छा लगता था। अब कोलकाता आने के बाद समझा कि उस आधे पेट और इस आधे पेट में कितना अंतर है। इस बात का मुझे कभी अनुभव नहीं हुआ कि किसी को भरपेट खाना ना मिले तो आँखों में आँसू आ जाते हैं। पहले मैंने न जाने कितनी बार बाबा की थाली में पानी डालकर उन्हें खाने नहीं दिया है। दादी के ऊपर कुत्ते के बच्चे को छोड़कर उन्हें नहाने धोने के लिए बाध्य किया है। फिर उनका खाना नहीं हुआ, मगर उनके लिए मेरी आँखों में आँसू कभी नहीं आए।
दादी, बाबा, अपने घर के लोग मेरे पूज्य जो मुझे खूब प्यार करते थे, उनके लिए मुझे कभी दुख नहीं हुआ, बल्कि जानबूझकर उन्हें अध भूखा और बिल्कुल भूखा रखकर मुझे परम संतोष हुआ करता है। और इस गदाधर को देखो, ना कुनबे का ना गोत्र का, इसके लिए मेरी आँखों में बिना बुलाए पानी आ जाता है। कोलकाता आकर मुझे यह क्या हो गया, मेरी कुछ समझ में नहीं आता। आखिर आँखों में इतना पानी आता कहाँ से है, कुछ पता नहीं। मुझे किसी ने रोते कभी नहीं देखा। किसी बात पर जिद पकड़ जाने पर पाठशाला के पंडित जी ने मेरी पीठ पर साबुत की साबुत खजूर की छड़ियाँ तोड़ दी हैं, फिर भी वे मुझे कभी रुला नहीं सके। लड़के कहते, सुकुमार की देह पत्थर की है। मैं मन ही मन कहता, देह नहीं बल्कि मन पत्थर का है। मैं नन्हे बच्चे की तरह रोने नहीं लगता। दरअसल रोने में मुझे बड़ी शर्म मालूम होती थी, अब भी होती है, पर अब संभाले संभलता नहीं। छिप कर जहाँ कोई देख ना सके रो लिया करता हूँ। ज़रा रोकर चटपट आंखें पोंछ पाछ के संभल जाता हूँ। जब स्कूल जाता हूँ तो रास्ते में सैकड़ों भिखारी भीख मांगते नजर आते हैं। किसी के हाथ नहीं है, किसी के पैर नहीं है, कोई अंधा है। इस तरह न जाने कितनी तरह के दुखी लोग देखता हूँ। मैं तो जो तिलक लगाकर खंजरी बजाकर जो जय राधे कहकर भीख मांगते हैं उन्हें ही जानता था। फिर ये सब भिखारी किस तरह के हैं? मैं भीतर ही भीतर बहुत ही दुखी होकर कहता, भगवान इन्हें मेरे गांव में भेज दो। खैर, अब आगे भिखारियों की बात जाने दो, अब मैं अपनी बात कहता हूँ। देखते देखते आंखें इसकी आदी हो गई, पर मैं विद्यासागर न बन सका। बीच बीच में हमारे गांव की माता सरस्वती न जाने कहाँ से आकर मेरे सिर पर सवार हो जाती, मैं नहीं कह सकता। उनकी आज्ञा से कभी-कभी मैं ऐसा सत्कर्म कर डालता था कि अब भी मुझे उन सरस्वती जी से नफरत हो जाया करती है। डेरे पर किसका कौन सा अनिष्ट किया जा सकता है, रात दिन मैं इसी फिक्र में रहता। एक दिन की बात है, राम बाबू ने घंटे भर मेहनत करके अपनी धोती चुनकर रखी। वे शाम को घूमने जाएंगे तब पहन कर जाएंगे। मैंने मौका पाकर उसे खोलकर सीधा करके रख दिया। शाम को आकर धोती की हालत देखते ही बेचारे तकदीर ठोक कर बैठ गए।
मेरी खुशी का क्या ठिकाना, फूला नहीं समाया। जगन्नाथ बाबू का ऑफ़िस जाने का समय हो गया है। जल्दी जल्दी खा पी कर किसी तरह ऑफ़िस तक पहुँचना चाहते हैं। मैंने ठीक मौके से उनकी अचकन के बटन काट कर फेंक दिए। स्कूल जाने से पहले ज़रा झाँक कर देख गया। बेचारे चिल्लाकर रोने की तैयारी कर रहे हैं। मैं खुशी के मारे रास्ते भर हंसता रहा। शाम को ऑफ़िस से लौटकर बोले, मेरे बटन कमबख्त गदाधर ने चुराकर बेच डाले हैं, निकाल दो नालायक को। जगन्नाथ बाबू के बटन हरण के मामले पर भैया और राम बाबू भी भीतर ही भीतर खूब हंसने लगे। भैया ने कहा, कितने तरह के चोर होते हैं, कोई ठीक है, पर बटन तोड़कर बेच खाने वाला चोर तो आज ही सुना। जगन्नाथ बाबू भैया की इस चुटकी से और भी आग बबूला हो गए। बोले, नालायक ने सवेरे नहीं लिए, शाम को नहीं लिए, रात को नहीं लिए, ठीक ऑफ़िस जाते समय। बदमाशी तो देखो, दुर्गति की हद कर दी। उन्हें एक काला फटा कुर्ता पहनकर ऑफ़िस जाना पड़ा। सब हंस पड़े, जगन्नाथ बाबू को भी हंसना पड़ा, पर मैं नहीं हंस सका। मुझे डर हो गया, कहीं गदाधर को सचमुच ही ना निकाल दें। वह बेचारा बिल्कुल बेवकूफ़ है, शायद कुछ कहेगा भी नहीं, चुपचाप सारा कसूर अपने ऊपर ले लेगा। अब भैया शायद समझ गए कि किसने बटन लिए हैं। गरीब गदाधर पर कोई जुल्म नहीं किया गया, पर मैंने भी उस दिन से प्रतिज्ञा कर ली कि अब ऐसा काम कभी न करूँगा जिससे मेरे बदले दूसरे पर कोई आफत आए। ऐसी प्रतिज्ञा मैंने पहले कभी नहीं की और कभी करता भी या नहीं, नहीं कह सकता। सिर्फ गदाधर के कारण ही मुझे अपने मार्ग से विचलित होना पड़ा। मुझे उसने मिट्टी कर दिया। इस बात को कोई नहीं कह सकता कि किस तरह किसका चरित्र सुधर जाता है। पंडित जी, बाबा और भी कितने ही महाशयों के लाख कोशिश करने पर भी जिस बात की प्रतिज्ञा मैंने कभी नहीं की और न शायद करता, एक गदाधर महाराज का चेहरा देखकर उस बात की प्रतिज्ञा कर बैठा। उसके बाद इतने दिन बीत गए, इस बीच में कभी मेरी प्रतिज्ञा भंग हुई या नहीं मैं नहीं कह सकता, मगर इतना ज़रूर है कि मैंने कभी जानबूझकर कोई प्रतिज्ञा भंग नहीं की।
अब और एक आदमी की बात कहता हूँ। वह था हम लोगों का नौकर रामा। रामा जाति का कायस्थ या ग्वाला, ऐसा ही कुछ था। कहाँ का रहने वाला था, सो भी मैं नहीं कह सकता। उस जैसा फुर्तीला और होशियार नौकर मेरे देखने में नहीं आया। अगर फिर कभी उससे भेंट हो गई तो उसके गांव का पता ज़रूर पूछ लूँगा। सभी कामों में रामा चरखे की तरह घूमता रहता। अभी देखा कि रामा कपड़े धो रहा है। तुरंत देखता हूँ भैया नहाने बैठे हैं तो वह उनकी पीठ रगड़ रहा है। उसके बाद ही देखा तो पान लगाने में व्यस्त है। इस तरह वह हर वक्त दौड़ धूप करता रहता। भैया का वह फेवरेट, बड़े काम का प्यारा नौकर था, पर मुझे वह देखे ना सुहाता। उस नालायक के लिए अक्सर मुझे भैया से खरी खोटी सुननी पड़ती। खासकर गदाधर को वह अक्सर तंग किया करता। मैं उससे बहुत चिढ़ गया था, मगर इससे क्या होता। वह ठहरा भैया का फेवरेट। राम बाबू भी उसे फूटी आंखों न देख सकते थे। वे उसे रूज, रंगा सियार कहा करते थे। उस समय इस शब्द की व्याख्या वे खुद ना कर सकते थे, मगर हम यह खूब समझते थे कि रामा दरअसल रूज है। उनके चिढ़ने के कारण थे। मुख्य कारण यह था कि रामा अपने को राम बाबू कहा करता था। भैया भी कभी-कभी उसे राम बाबू कहकर पुकारा करते थे, मगर राम बाबू को यह सब अच्छा न लगता था। खैर, जाने दो इन व्यर्थ की बातों को। एक दिन शाम को भैया एक नया लैंप खरीद लाए। बहुत बढ़िया चीज़ थी, करीब पचास साठ रुपए दाम होंगे। शाम को जब सब घूमने चले गए तब मैंने गदाधर को बुलाकर उसे दिखाया। गदाधर ने ऐसी बत्ती कभी नहीं देखी थी। वह बहुत ही खुश हुआ और दो एक बार उसने उसे इधर उधर करके देखा भाला। इसके बाद वह अपने काम से चला गया, पर मेरा कुतूहल शांत नहीं हुआ। मैं उसकी चिमनी खोलकर देखना चाहता था कि कैसे खुलती है, देखूं कि उसके भीतर कैसी मशीन है। बहुत खोलकर हिलाया डुलाया, इधर उधर किया, घुमाने फिराने की कोशिश की, पर खोल ना सका। जांच पड़ताल के बाद मैंने देखा कि नीचे एक स्क्रू है, लिहाजा मैंने घुमाया। घुमा ही रहा था कि चट से उसका नीचे का हिस्सा अलग हो गया और जल्दी से मैं उसे थाम न सका। नतीजा यह हुआ कि उसका शीशा टेबल से नीचे गिरकर चकनाचूर हो गया।
उस दिन बहुत रात बीते मैं लौटा, पर आकर देखा वहाँ बड़ी हाय तौबा मची हुई है। गदाधर को चारों तरफ़ से घेर कर सब लोग बैठे हैं। गदाधर से जिरह की जा रही है। भैया खूब बिगड़ रहे हैं। गदाधर की आँखों से टप टप आँसू गिर रहे थे। वह कह रहा था, बाबूजी, मैंने इसको ज़रा छुआ ज़रूर था, पर तोड़ा नहीं। सुकुमार बाबू ने मुझे दिखाया, मैंने सिर्फ़ देखा। उसके बाद ये घूमने चले गए, मैं भी रसोई बनाने चला गया। किसी ने उसकी बात पर विश्वास नहीं किया। प्रमाणित हो गया कि उसी ने चिमनी तोड़ी है। उसकी तनख्वाह बाकी थी, उसमें से साढ़े तीन रुपया काट कर नई चिमनी मंगाई गई। शाम को जब बत्ती जलाई तो सब बहुत खुश हुए। सिर्फ़ मेरी दोनों आँखें जलने लगी। हर वक्त मन में वही ख्याल आने लगा, मानो मैंने उसकी माँ के साढ़े तीन रुपये चुरा लिए। तब मुझसे वहाँ रहा नहीं गया। रो बिलख कर किसी तरह भैया को राज़ी करके मैं गाँव पहुँच गया। सोचा था दादी से रुपए लाकर चुपके से साढ़े तीन की जगह सात रुपये गदाधर को दूँगा। मेरे पास उस वक्त रुपए बिल्कुल न थे। सब रुपए भैया के पास थे। इसीलिए रुपयों के लिए मुझे देश जाना पड़ा। सोचा था कि एक दिन से अधिक नहीं ठहरूँगा, मगर हुआ कुछ और ही। यद्यपि बाबा के मरने में अब भी बहुत दिन बाकी थे, फिर भी सात आठ दिन वहाँ बीत ही गए। सात आठ दिन बाद फिर कोलकाता पहुँचा। मकान में पैर रखते ही पुकारा, गदा। किसी ने जवाब नहीं दिया। फिर पुकारा, गदाधर महाराज। अब की बार भी जवाब नदारत। फिर कहा, गदा। रामा ने आकर कहा, छोटे बाबू अभी आ रहे हैं क्या? हाँ हाँ अभी चला ही आ रहा हूँ। महाराज कहाँ हैं? महाराज तो नहीं है। कहाँ गया है? बाबू ने उसे निकाल दिया। निकाल दिया? क्यों? चोरी की थी, इसीलिए। पहले बात मेरी ठीक से समझ में नहीं आई। इसी से कुछ देर तक मैं रामा का मुँह देखता रहा। रामा मेरे मन का भाव ताड़ गया। जरा मुस्कुरा कर बोला, छोटे बाबू, आप ताज्जुब कर रहे हैं, मगर उसे आप लोग पहचानते न थे, इसी से इतना चाहते थे। वह छिपी हुई डाइन जैसा था बाबू, उस भीगी बिल्ली को मैं ही अच्छी तरह जानता था। किस तरह वह छिपी डाइन था और क्यों, मैं उस भीगी बिल्ली को नहीं पहचान सका, यह मेरी समझ में कुछ ना आया। मैंने पूछा, किसके रुपए चुराए थे उसने?
बड़े बाबू के। कहाँ थे रुपए? कोट की जेब में। कितने रुपए थे? चार रुपए। देखा किसने था? आँखों से तो किसी ने नहीं देखा, पर देखा ही समझिए। क्यों? इसमें पूछने की कौन सी बात है? आप घर में थे नहीं, राम बाबू ने लिए नहीं, जगन्नाथ बाबू ले नहीं सकते, मैंने लिए नहीं, तो फिर गए कहाँ? लिए किसने? अच्छा, तो तूने उसे पकड़ा? रामा ने हँसते हुए कहा, और नहीं तो कौन पकड़ता? ठनठनिया का जूता आप आसानी से खरीद सकते हैं, ऐसा मजबूत जूता शायद और कहीं नहीं बनता। उसी से मैंने उसकी खूब। मैं रसोई में जाकर रो पड़ा। उसका वह छोटा सा काला हुक्का एक कोने में पड़ा था, उस पर धूल जम गई थी। आज चार पांच रोज से उसको किसी ने छुआ भी नहीं, किसी ने पानी तक नहीं बदला। दीवार पर एक जगह कोयले से लिखा हुआ है, सुकुमार बाबू मैंने चोरी की है, अब मैं यहाँ से जाता हूँ, अगर जिंदा रहा तो फिर कभी आऊँगा। मैं तब लड़का ही तो था, बिल्कुल बच्चे की तरह उस हुक्के को छाती से लगाकर फूट फूट कर रोने लगा। क्यों? इसकी वजह मुझे नहीं मालूम। फिर मुझे उस मकान में अच्छा नहीं लगा। शाम को घूम फिर कर एक बार रसोई में जाता और दूसरे रसोइये को खाना बनाते देख चुपचाप लौट आता। अपने कमरे में आकर किताब खोलकर पढ़ने बैठ जाता। कभी-कभी मुझे भैया भी देखे नहीं सुहाते। रोटी तक मुझे कड़वी मालूम होने लगती। बहुत दिनों बाद एक रोज़ मैंने भैया से कहा, बड़े भैया क्या किया तुमने? किसका क्या किया? गदा ने तुम्हारे रुपए कभी नहीं चुराए, सब जानते हैं मैं गदाधर महाराज को बहुत चाहता था। भैया ने कहा, हाँ काम तो अच्छा नहीं हुआ सुकुमार, पर अब तो जो होना था सो हो गया। लेकिन रामा को तूने इतना मारा क्यों था? अच्छे मारा था, क्या मुझे भी निकाल दोगे? भैया ने मेरे मुंह से कभी ऐसी बात नहीं सुनी। मैंने फिर पूछा, तुम्हारे कितने रुपए वसूल हो गए? भैया बड़े दुखी हुए, बोले, काम ठीक नहीं हुआ, तनख्वाह के ढाई रुपए हुए थे सो सब काट लिए, मेरी इतनी इच्छा नहीं थी। मैं जब तक सड़कों पर घूमा करता, दूर पर अगर किसी को मैली चादर ओढ़े और फटी चट्टी चटकाते हुए जाते देखता तो मैं फ़ौरन दौड़ा दौड़ा उसके पास पहुंच जाता, पर मेरे मन का अरमान पूरा ना होता। मेरी आशा निराशा में परिणत होने लगती। मैं अपने मन की बात किससे कहूँ?
करीब पाँच महीने बाद भैया के नाम एक मनी ऑर्डर आया, डेढ़ रुपए का। भैया को मैंने उसी रोज़ आँसू पोंछते देखा। उनका कूपन अभी तक मेरे पास मौजूद है। कितने वर्ष बीत गए, कोई ठीक है, मगर आज भी गदाधर महाराज मेरे हृदय में आधी जगह घेर बैठे हैं। इसी बेहद खूबसूरत संस्मरण के साथ अब चलती हूँ। बहुत जल्द फिर मिलूँगी एक और नई कहानी और कुछ और नए किरदारों के साथ। तब तक अपना और अपनों का बहुत सा ख्याल रखें। चैनल पर पहली बार आए हों या अब तक ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। पसंद आए तो कहानी को लाइक और शेयर करें। कहानी से संबंधित अपनी प्रतिक्रियाएँ हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएँ। स्वस्थ, सुरक्षित, प्रसन्न, प्रेममय और संवेदनशील रहें। नमस्कार।